अब बात कर लेते हैं केमिकल रिएक्शन ऑफ मेथनॉल, यानी इथेनॉल के अब हमने केमिकल रिएक्शंस देखने हैं। तो पहला रिएक्शन देखिए, इसमें पहला रिएक्शन है ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल, या इन अदर वर्ड्स हम यानी कि फॉर्मेशन ऑफ प्रोडक्ट के हवाले से भी कह सकते हैं कि फॉर्मेशन ऑफ एल्डिहाइड। अच्छा, यहाँ एक बात जहन में रखिएगा कि अल्कोहल ऑक्सीडाइज होकर एल्डिहाइड बनाते हैं और एल्डिहाइड फर्दर ऑक्सीडाइज होकर कार्बोक्सिलिक एसिड बनाते हैं। इसी चीज़ को मैंने यहाँ मेंशन भी कर दिया है कि अल्कोहल ऑक्सीडाइज होकर एल्डिहाइड और एल्डिहाइड ऑक्सीडाइज होकर कार्बोक्सिलिक एसिड बनाते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक जनरल स्ट्रक्चर है अल्कोहल का, ठीक है। यहाँ आप देखें तो कार्बन की एक वैलेंसी ऑक्सीजन से पूरी हो रही है, हाइड्रोक्स हाइड्रोक्सिल ग्रुप का ऑक्सीजन, ठीक है। जब हम किसी भी स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की मौजूदगी में ये प्रोसेस करवा सकते हैं, लाइक हम K two C R two O seven यानी पोटेशियम डाइक्रोमेट ले सकते हैं, पोटेशियम और पोटेशियम परमैंगनेट ले सकते हैं हम, और concentrated H two S O four की मौजूदगी में concentrated H two S O four as a catalyst भी काम करता है और, और प्रोटॉन डोनर भी होता है, ठीक है। तो ये इसकी मौजूदगी में आप देखें यहाँ पर कार्बन क्या है, एक ऑक्सीजन इसकी कार्बन की एक वैलेंसी ऑक्सीजन से पूरी हो रही है, लेकिन जब ये कन्वर्ट हो जाता है एल्डिहाइड में तो अब देखें कार्बन अपनी दो वैलेंसीज ऑक्सीजन से पूरी कर रहा है, तो ये ऑक्सीडाइज हो गया ना, यानी ऑक्सीजन से ज़्यादा अपनी वैलेंसीज को क्या कर रहा है, कंप्लीट कर रहा है, ठीक है। अच्छा, फिर दूसरे लफ्ज़ों में हम ये भी कह सकते हैं कि हाइड्रोजन का जाना ऑक्सीडेशन और ऑक्सीजन के साथ मज़ीद वैलेंसी का जुड़ जाना ऑक्सीडेशन, ठीक है। अच्छा, यहाँ एल्डिहाइड में क्या हुआ कि दो ऑक्सीजन के साथ वैलेंसीज कंप्लीट हो रही हैं, फिर ये मज़ीद जब एल्डिहाइड ऑक्सीडाइज हो रहा है तो ये कन्वर्ट हो रहा है कार्बोक्सिलिक एसिड में। अब आप कार्बोक्सिलिक एसिड देखें तो इसमें कार्बन की थ्री वैलेंसीज कंप्लीट हो रही हैं ऑक्सीजन से, दो इस ऑक्सीजन से और एक इस हाइड्रोक्सिल ग्रुप के ऑक्सीजन से। तो आप देखें चार में से तीन वैलेंसीज ऑक्सीजन से कंप्लीट हो रही हैं, इसमें दो वैलेंसीज और इसमें एक, तो यानी कि आप ये देखें ना कि ऑक्सीडाइज हो रहा है, मोर एंड मोर वैलेंसीज जो है कार्बन की पूरी हो रही है किससे, ऑक्सीजन से। तो हम ये कह रहे हैं कि भाई अल्कोहल ऑक्सीडाइज हो गया एल्डिहाइड और एल्डिहाइड ऑक्सीडाइज होकर कन्वर्ट हो जाता है कार्बोक्सिलिक एसिड के अंदर। तो बस ये बात आपने जहन नशी कर लेनी है अपनी कि जब भी अल्कोहल की ऑक्सीडेशन दिखाएंगे तो उससे बनने वाली प्रोडक्ट आपकी एल्डिहाइड ही होगी, और अगर एल्डिहाइड ऑक्सीडाइज होगा तो वो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, कार्बोक्सिलिक एसिड में। अब आप यही बुनियादी प्रोसीजर मुख्तलिफ जगहों पे देखेंगी, जैसे अभी हम देख रहे हैं अल्कोहल कन्वर्ट हो रहा है एल्डिहाइड में, यही रिएक्शन हम एल्डिहाइड में भी देखेंगे। अच्छा, इसी रिएक्शन को अगर रिवर्स कर दें, यानी कार्बोक्सिलिक एसिड की रिडक्शन होगी, ठीक है, तो वो कन्वर्ट हो जाएगा एल्डिहाइड में, यानी इसको रिवर्स कर दें और एल्डिहाइड रिड्यूस होकर कन्वर्ट हो जाएगा अल्कोहल में। बहुत मेन रिएक्शन है और इसका आप जा बजा इस्तेमाल अभी आगे और भी रिएक्शन में, क्योंकि देखिए तीन बड़ी फैमिलीज यहाँ इन्वॉल्व हो रही हैं, अल्कोहल, एल्डिहाइड और कार्बोक्सिलिक एसिड। तो ये एक दूसरे में क्या हो सकती हैं, कन्वर्ट हो सकती हैं। आप इसी प्रोसेस, ये ऑक्सीडाइ ऑक्सीडेशन हो रही है तो अल्कोहल कन्वर्ट हो रहा है एल्डिहाइड में, एल्डिहाइड ऑक्सीडाइज होकर कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो रहा है। इसी को आप अगर रिड्यूस करवा दें किसी रिड्यूसिंग एजेंट की प्रेजेंस में तो कार्बोक्सिलेट रिड्यूस होकर कन्वर्ट हो जाएगा एल्डिहाइड में और एल्डिहाइड रिड्यूस होकर कन्वर्ट हो जाएगा अल्कोहल में।
अब आ जाते हैं, चूँकि हमारा टॉपिक क्या है, केमिकल रिएक्शन ऑफ मीथानॉल, तो यहाँ यहाँ हमने मीथानॉल ले लिया। अब methanol K two C C R two O seven और कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड की मौजूदगी में ऑक्सीडाइज हो रहा है, ठीक है। ये K two C R two O seven nascent oxygen provide करेगा। ये नेसेंट ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर कर ये मीथानॉल कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, मीथानल में। मीथानल एक एल्डिहाइड है, एक कार्बन वाला, ठीक है, और साथ में वाटर मॉलिक्यूल रिलीज होगा, ठीक है। अच्छा, मीथानॉल आईयूपीएसी नेम और मीथानल एल्डिहाइड का आईयूपीएसी नेम है कार्बन वाले। अच्छा, यहाँ मैंने साथ में Methyl Alcohol लिख दिया, ये इसका कॉमन नेम है, और फॉर्म एल्डिहाइड का, मीथानल का कॉमन नेम फॉर्म एल्डिहाइड है, तो मैंने यहाँ आईयूपीएसी नेम भी लिख दिया है और कॉमन नेम भी लिख दिया है, किसी भी नाम से आ सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल एग्जाम में प्रिपरेशन आ सकती है कि मीथानल फ्रॉम मीथानॉल, तो इसका मतलब आपसे मीथानॉल की प्रिपरेशन पूछ रहे हैं, किससे, मीथानॉल से, तो आप मीथानॉल की ऑक्सीडेशन करवाएंगे और आपको मीथानॉल मिल जाएगा, ठीक है। फॉर्मल्डिहाइड इसका कॉमन नेम है, फॉर्म ग्रीक लैंग्वेज में एक कार्बन को कहते हैं, मैंने इससे पहले भी आपको बताया था, ठीक है। तो फॉर्म का मतलब एक कार्बन और एल्डिहाइड ये एल्डिहाइडिक ग्रुप है, ठीक है, और क्योंकि एक कार्बन पर ही मुश्तमिल ये एक एल्डिहाइड, इसका नाम है, इसलिए इसका नाम है फॉर्म एल्डिहाइड। अब इसी फॉर्मल्डिहाइड की अगर हम फर्दर ऑक्सीडेशन करवा दें in the presence of the same oxidising agent, तो यही मीथानल मज़ीद ऑक्सीडाइज होकर, यानी ये K two C R two seven मज़ीद नेसेंट ऑक्सीजन प्रोवाइड करेगा और ये मज़ीद ऑक्सीडाइज होकर कन्वर्ट हो जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड में। चूँकि एक कार्बन का ही मीथानल है यानी एल्डिहाइड है हमारा, तो वो एक कार्बन के ही कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट होगा और एक कार्बन के कार्बोक्सिलिक एसिड को हम कहते हैं मीथानोइक एसिड। मीथानोइक यानी मीथ मतलब एक कार्बन, ये इसका आईयूपीएसी नेम है। नीचे जो मैंने ब्रैकेट में लिखा हुआ है ये है फॉर्मिक एसिड, चूँकि एक कार्बन का कार्बोक्सिलिक एसिड है इसलिए इसका नाम हो गया फॉर्मिक एसिड। अच्छा ये बता दूं, ये फॉर्मिक एसिड चींटी के डंग में, ये जो आंट्स का जो स्टिंग होता है उसमें ये मौजूद होता है। जब चींटी बाइट करती है तो ये एसिड हमारी स्किन के ऊपर आता है और एक तरह की जलन सी जो है वो पैदा करता है, जिसकी वजह से हमें यानी कि वो जगह भी रेडिश हो जाती है। तो चींटी के डंग में ये एसिड होता है फॉर्मिक। अच्छा, ग्रीक लैंग्वेज में फॉर, फॉर्म, फॉर्मिका का मतलब भी बुनियादी तौर पर आंट्स होता है, चींटा, ठीक है। क्योंकि सबसे पहले इस एसिड को चींटे से हासिल किया गया था इसलिए इसका नाम ही कॉमन नेम फॉर्मिक एसिड पड़ गया, ठीक है। और यहाँ पर आपको पता है कि मिथानल का कॉमन नेम फॉर्मेल्डिहाइड, तो ये आ सकता है कि फॉर्मेल्डिहाइड से फॉर्मिक एसिड की तैयारी बयान कीजिए, या ये भी आ सकता है कि मिथानोइक एसिड बनाइए फ्रॉम मिथानल, ठीक है। तो अगर आपको बुनियादी बात पता है कि ऑक्सीडेशन का प्रोसेस हो रहा है तो आप प्रोडक्ट आराम से बना सकते हैं। आप जितने कार्बन की भी कहेंगे आप उतने कार्बन की बना सकते हैं। यहाँ एक कार्बन है, अगर दो कार्बन होता, लाइक यहाँ पर मीथानल की जगह इथानल होता तो आपका यहाँ पर बन जाता क्या, इथानोइक एसिड। इथानोइक एसिड का कॉमन नेम क्या है, एसिटिक एसिड, तो आप वो भी बना सकते हैं। तो बैगर ऑफ लाइन नहीं बनना है कि मैंने अगर ये एक इक्वेशन लिखी है तो हम सिर्फ इससे सिर्फ मिथानोइक एसिड ही बना सकते हैं या सिर्फ फॉर्मेल्डिहाइड ही बना सकते हैं, नहीं, हम जितने कार्बन का अल्कोहल लेंगे उतने ही कार्बन का हमारे पास एल्डिहाइड बनेगा और फिर उतने ही कार्बन का हमारे पास फॉर्मिक एसिड बनेगा। दूसरा बहुत अहम रिएक्शन है अल्कोहल्स का, that is esterification. Esterification ester के बनने के प्रोसेस, ईस्टर एक फैमिली ऑफ कंपाउंड है और ईस्टर के बनने के अमल को हम एस्टेरिफिकेशन प्रोसेस कहते हैं। ये ईस्टर कब बनते हैं कि जब अल्कोहल कार्बोक्सिलिक एसिड फैमिली के साथ रिएक्शन करते हैं in the presence of sulphuric acid, तो हम ईस्टर फैमिली बनती है और साथ में वाटर मॉलिक्यूल रिलीज होता है। होता क्या है कि ये कार्बोक्सिलिक एसिड का मैंने जनरल फार्मूला लिख दिया है R C double O H और ये अल्कोहल का जनरल फार्मूला लिख दिया है आर ओ एच। मैंने ऐसे करके थोड़ा घुमा कर लिख दिया है, ठीक है। I hope कि आपको इससे परेशानी नहीं होगी। तो अब होता क्या है कि कार्बोक्सिलिक एसिड का हाइड्रोक्सिल ग्रुप और अल्कोहल का हाइड्रोजन ये कंबाइन होकर वाटर बना लेते हैं और बाकी सारा मॉलिक्यूल फिर कंबाइन हो जाता है, यानी कि आर सी ओ जो होता है वो कार्बोक्सिलिक ग्रुप का और अल्कोक्सी ग्रुप यानी ओ आर ग्रुप अल्कोहल का कंबाइन हो जाते हैं। ये देखें आर सी ओ ये आया कहाँ से हमारे पास, कार्बोक्सिलिक से, जो कि ये, और फिर इसके साथ ओ आर आके लग गया किसका, अल्कोहल का, ये ओ आर लग गया यहाँ पर। तो बनने वाली जो फैमिली है R C R C double O R, that is ester. ये मैंने सबका जनरल फार्मूला लिख दिया है, ठीक है। तो बनने वाली इस फैमिली को हम क्या कहते हैं, ईस्टर। और ये किससे बन रहा है, ये आप ये वाला रिएक्शन आप बार बार देखेंगे। अभी हम अल्कोहल पढ़ रहे हैं तो अल्कोहल में देख रहे हैं, जब हम कार्बोक्सिलिक एसिड फैमिली देखेंगे तो वहाँ पर भी इस रिएक्शन को देखेंगे, जब हम ईस्टर फैमिली देखेंगे तो वहाँ पर भी इस रिएक्शन को देखेंगे। तो this is very key reaction. तो आपको इसको फिंगरप्रिंट्स के ऊपर आपके होना चाहिए कि whenever carboxylic acid react with alcohol in the presence of sulphuric acid the product is ester with the release of water, ठीक है। तो ये मैंने एक जनरल फार्मूला लिख दिया है। I hope कि इसको आसानी के साथ आपको समझ में आ जाए कि कार्बोक्सिलिक एसिड का हाइड्रोक्सिल ग्रुप और अल्कोहल का एच वाटर बन के निकल जाते हैं और बाकी सारा मॉलिक्यूल आपस में कंबाइन हो जाता है, ठीक है। R C double R C O इसका और इसका ओ आर आपस में कंबाइन होकर ये R C double O R बना लेंगे ईस्टर। चूँकि हम किसके रिएक्शंस देख रहे हैं, हम मिथानॉल के रिएक्शन देख रहे हैं, तो यहाँ मिथानॉल अल्कोहल का जो मेंबर है मिथानॉल ले लिया और कार्बोक्सिलिक एसिड का मेंबर हमने यहाँ एसिटिक एसिड ले लिया, दो कार्बन वाला, ठीक है। अब क्या होगा कि ये इसका ओ एच और इसका एच वाटर बन के निकल जाएंगे, बाकी मॉलिक्यूल क्या हो जाएगा, कंबाइन हो जाएगा। लाइक यहाँ क्या बचा, C H three ठीक है, और सी ओ, तो ये मैंने इसको ऐसे लिख लिया, ठीक है। अच्छा, और क्या बच रहा है यहाँ से, ओ और सी एच थ्री, तो ये आ गया ओ और ये इसका सी एच थ्री, ठीक है। तो ये बन गया हमारा ईस्टर और साथ में ये वाटर मॉलिक्यूल रिलीज हो गया। बनने वाली इस प्रोडक्ट का I U P S C name है मिथाइल इथानोएट, ठीक है। अब इसका नॉमेनक्लेचर क्या है वो तो जब मैं ईस्टर पढ़ाऊंगी तो वहाँ देखेंगे। और इसका कॉमन नेम जो है वो मिथाइल एसीटेट, ठीक है। ये ईस्टर फैमिली का तीन कार्बन वाला समझ लें आप मेंबर है, ठीक है। तीसरा और आखिरी रिएक्शन जो कि आपके सिलेबस में शामिल है अल्कोहल का, वो है reaction with halogen acid. Halogen acid को हाइड्रोजन हैलाइड भी कहते हैं। जनरल फार्मूला इसका एच एक्स है, ठीक है। अब जब अल्कोहल एच एक्स यानी हैलोजन हैलाइड, हाइड्रोजन हैलाइड या दूसरा इसका नाम क्या है हैलोजन एसिड, ठीक है, के साथ रिएक्शन करते हैं तो ये अल्कोहल का ओ एच और हाइड्रोजन हैलाइड का एच मिलकर वाटर बना लेते हैं और पीछे क्या रह जाता है आर और एक्स, या आर एक्स कंबाइन होकर अल्काइल हैलाइड बना लेते हैं और वाटर मॉलिक्यूल निकल जाता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। ये मैंने एक जनरल फार्मूला या जनरल इक्वेशन लिख दी है। अब आपको अगर जितने भी कार्बन का अल्कोहल इस्तेमाल करना हो आप कीजिए। यहाँ कोई भी हाइड्रोजन हैलाइड आप ले सकते हैं, like H C L, H B R, H F, ठीक है। और यहाँ कोई भी अल्काइल हैलाइड, जितने कार्बन का आप अल्कोहल लेंगी उतने ही कार्बन का अल्काइल हैलाइड बन जाएगा। हम मिथेनॉल की रिएक्शन पढ़ रहे हैं तो मिथेनॉल लिया और यहाँ एच एक्स की जगह हमने एच सी एल ले लिया, एक्स की जगह पे सी एल। अब ये दो, ये और ये मिलकर क्या बना लेंगे, वाटर बना लेंगे और साथ में C H three C L बन जाएगा। ये आपका अल्काइल हैलाइड बन गया, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, तीनों रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये जो हमने सबसे पहले देखा ऑक्सीडेशन, इसके नतीजे में आप देखें एल्डिहाइड और कार्बोक्सिलिक एसिड बन रहा था। फिर दूसरा स्टेरिफिकेशन दे, देखा तो उसके नतीजे में एक और फैमिली ईस्टर फैमिली बन रही है। और अब अगर जब इसका हाइड्रोजन हैलाइड के साथ जो रिएक्शन देख रहे हैं ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके नतीजे में एक नई फैमिली बन रही है, that is alkyl halide. तो these are the reactions. अच्छा, बुक में जो आपके Methyl Alcohol के यूजेस लिखे हुए हैं they are also very important क्योंकि मिथेनॉल के बहुत ज़्यादा यूजेस हैं इन केमिकल इंडस्ट्री में, ठीक है। इसको मिथेनॉल को हम एज ए फ्यूल के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं डोमेस्टिक, मतलब डोमेस्टिक यानी कि लाइक लैम्प वगैरह में, स्प्रिट्स वगैरह में, बर्नर्स वगैरह में इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा इसको एज ए प्रिजर्वेटिव एजेंट के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है, लाइक किसी एनिमल को या अगर उस क्या कहते हैं हमें खासे अरसे तक उसको उसकी लाश ख़राब ना हो तो उसमें भी एज ए प्रिजर्वेटिव के तौर पर हम इसे इस्तेमाल करते हैं। इसको एज ए एंटी फ्रीज़र के तौर पर भी इस, इस्तेमाल किया जाता है, एंटीसेप्टिक के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है। तो वो भी आप ज़रूर देख लीजिएगा, एमसीक्यू वगैरह में आ सकता है।